How to create Amazon seller account. अगर आपको नहीं पता Amazon Seller Account kaise banate हैं तो इस video को आपने पूरा देख लेना। इस video में मैं आपको बताने लगा हूँ, प्रैक्टिकली करके दिखाने लगा हूँ कि आपने Amazon Seller Account kaise बनाना है। इसके लिए आपको क्या-क्या चीज़ें रिक्वायर्ड है वो भी पहले आपको बता दूं। आपको सी एन आई सी रिक्वायर्ड है आपका, ठीक है, जिसने अकाउंट बनाना है, जिस नेम से आपने अकाउंट बनाना है, आपको एक सी एन आई सी रिक्वायर्ड है, सी एन आई सी नंबर। उसके अलावा अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपने सी एन आई सी की डेट ऑफ एक्सपायरी, ओके। इसके अलावा आपको अपने बैंक अकाउंट का क्रेडिट कार्ड नंबर चाहिए, ठीक है। उसके अलावा आपको इसके साथ साथ अपने बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट भी चाहिए पीडीएफ फॉर्म के अंदर। अगर आपके पास ये चीज़ें हैं तो आप अपना खुद का Amazon Seller Account बना सकते हो। तो चलो बगैर टाइम को वेस्ट किए video को यहाँ पे शुरू करें, लेकिन उससे पहले यही कहूँगा, चैनल पे पहली दफ़ा आए हो चैनल को भी कभी सब्सक्राइब कर दो, साथ में बने बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि नेक्स्ट वीडियोस भी आप तक आ सके। इसके अलावा अगर आपको नहीं पता पेपाल अकाउंट कैसे बनाते हो, उसके ऊपर पहले से video बना रखा है, चैनल पे आपको मिल जाएगा, जाके आप चेक कर सकते हो कैसे पेपाल अकाउंट pakistan में बना सकते हो। Amazon account तो अब pakistan में लीगल हो चुका है, इसे आपने कैसे बनाना है सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो चलो video को शुरू करें, लेकिन सबसे पहले यही कहूँगा चैनल पे पहली दफ़ा आए हो चैनल को भी कभी सब्सक्राइब कर दो, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि नेक्स्ट वीडियोस आप तक आ सके। इस सब्सक्राइब के बटन को चाहे तोड़ो चाहे फोड़ दो या फिर आगे लगा दो, मुझे कोई इशू नहीं, चैनल सब्सक्राइब हो जाना चाहिए। तो चलो बगैर टाइम को वेस्ट किए video को शुरू करते हैं। आपने आ जाना है गूगल की सर्च में, यहाँ आपने सर्च करना है Amazon Seller Account, ठीक है, इतना टाइप करके एंटर कर देना है। सबसे पहले आपके सामने ये साइट आ गई, देखो यहाँ पे आपने क्लिक कर देना साइट के ऊपर, ठीक है। यहाँ आपको ऊपर भी साइन अप का ऑप्शन मिल रहा है, नीचे भी साइन अप का ऑप्शन मिल रहा है। डज नॉट मैटर आप यहाँ पे क्लिक करते हो, डज नॉट मैटर आप यहाँ पे क्लिक करते हो, तो यहाँ नीचे वाले पे क्लिक कर दो साइन अप के बटन पे। यहाँ आने के बाद आपने नीचे देखना है क्रिएट योर amazon account का बटन है, यहाँ पे प्रेस करना है। सबसे पहले आपने अपना नेम देना है, ओके, ऑफिशियल नेम देना है आपने। देन आपने यहाँ पे अपना ईमेल देना है। देन आपने सिक्स डिजिट का पासवर्ड रखना है, यहाँ पे सिक्स से ज़्यादा भी रख सकते हो लेकिन मिनिमम सिक्स होना चाहिए, तो, तो आपने यहाँ पासवर्ड रखना है। देन नेक्स्ट के बटन में प्रेस करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड ओटीपी जाएगी आपकी ईमेल के ऊपर, वो ओटीपी ला के आपने यहाँ एंटर करनी है। तो ये देखो मेरे ईमेल पे ये ओटीपी आ गया, तो आपने यहाँ से ओटीपी को कॉपी किया और यहाँ पे ला के पेस्ट कर दिया। Then create your Amazon account के बटन पे एंटर कर दिया। अब यहाँ आने के बाद आपको क्या-क्या चाहिए, बिजनेस एंड कॉन्टैक्ट एड्रेस, ठीक है, मोबाइल एंड टेलीफोन नंबर, उसके बाद चार्जेबल क्रेडिट कार्ड, आपका credit card number, then identity details, okay. यहाँ पे ये ये चीज़ें आपको चाहिए। उसके लिए यहाँ पे आके आपने बिजनेस लोकेशन ऐड करनी है। यहाँ ड्रॉप डाउन बटन पे प्रेस करोगे, पी प्रेस करोगे, सबसे पहले pakistan आएगा तो pakistan सेलेक्ट कर लो। अगर आप यहाँ पे ड्रॉप डाउन बटन पे प्रेस करते हो, नीचे आपको यहाँ पे सभी चाइनीज देखने को मिल रही है, तो यार क्रोम वेब स्टोर पे जाके अपना ये गूगल ट्रांसलेटर का एक एक्सटेंशन इंस्टॉल कर लो, ओके।
बिजनेस टाइप है तो यहाँ पे आ जाओ, आपका बिजनेस किस टाइप का है वो आपने यहाँ सेलेक्ट, देखो अगर आपकी कोई कंपनी है तो वो यहाँ पे लगा दो, अदरवाइज यहाँ पे देखो I am an individual, ठीक है, मैं यहाँ पे ये ऐड कर रहा हूँ। उसके बाद आपने आ जाना है यहाँ पे इंडिविजुअल इंफॉर्मेशन के अंदर, यहाँ आके आपने अपनी कंट्री ऑफ सिटीजनशिप ऐड करनी है। ड्रॉप डाउन बटन पर प्रेस करो, पी लिखो, pakistan आ जाएगा, तो यहाँ pakistan पर प्रेस कर दो। उसके बाद अगेन देखो कंट्री ऑफ बर्थ, यहाँ भी ड्रॉप डाउन बटन पर प्रेस करो, पी लिखो, pakistan आएगा और pakistan को सिलेक्ट कर लो। देन यहाँ पे अपनी डेट ऑफ बर्थ वो वाली लगाओ जो आपके सी एन आई सी के ऊपर है, ठीक है, यहाँ पे आपने अपनी डेट ऑफ बर्थ वही लगानी है। देन आपने यहाँ ड्रॉप डाउन बटन पर प्रेस करना है और नेशनल आईडी पे प्रेस करना है, यहाँ अपना सी एन आई सी का नंबर ऐड कर देना है। देन आपने एक्सपायरी डेट लगानी है यहाँ पे अपने सी एन आई सी की, ठीक है, जो एक्सपायरी डेट होगी आपके सी एन आई सी की। देन यहाँ पे कंट्री ऑफ इशू पे प्रेस करना है, यहाँ भी आपने पी लिखना है, pakistan आएगा, ऐड कर दो। देन देखो अपनी बिजनेस एड्रेस ऐड किया, pakistan यहाँ पे पहले ही ऐड है। पोस्टल कोड जो आपकी सिटी का कोड है, हर सिटी का अलग से कोड होता है, अपनी सिटी का नेम लिखो, आगे पोस्टल कोड लिखो तो आपको आपका पोस्टल कोड मिल जाएगा। मेरा यहाँ पे ये है। देन यहाँ पे अपनी स्टेट ऐड कर दो, तो हमारा स्टेट यहाँ पे पंजाब है, सिटी यहाँ पे ऐड कर दी। देन यहाँ, देन आपने यहाँ पे आई हैव कंफर्म, ठीक है, यहाँ पे प्रेस किया, टिक लगाया और यहाँ एसएमएस पे ही रहने दिया, यहाँ पे अपना नंबर ऐड कर दिया, मोबाइल नंबर अपना ऐड किया। देन यहाँ सेंड एसएमएस के बटन में प्रेस किया, यहाँ पे एक ओटीपी कोड आएगा आपके मोबाइल नंबर पे, वो कोड आपने यहाँ पे एंटर करना है। ओटीपी लगा के आपने वेरीफाई के बटन पे प्रेस करना है, तो यहाँ पे आपका वेरीफाई हो चुका है। देन आपने नेक्स्ट के बटन पे प्रेस कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपने अपने क्रेडिट कार्ड की डिटेल ऐड करनी है। देन उसके बाद आपने नेक्स्ट के बटन पे प्रेस करना है। यहाँ पे अपने स्टोर का नेम लिखना है, अपना नेम नहीं लिखना, स्टोर का नेम लिखना है जो आप स्टोर यहाँ पे क्रिएट करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे स्टोर का नेम लिखता हूँ। देन आपने यहाँ पे उसके बाद do you have universal product codes, no. Then यहाँ पे आर यू द मैन्युफैक्चरर, क्या आप ये चीज़ ये प्रोडक्ट बना रहे हो, नो पे प्रेस कर दो, अगर बना रहे हो तो यस पे प्रेस कर दो, अगर सम ऑफ देम बना रहे हो तब भी सम ऑफ देम पे प्रेस कर दो। देन नेक्स्ट के बटन पे प्रेस कर दो। उसके बाद यहाँ वेरिफिकेशन प्रोसेस आ जाता है। देन यहाँ पे आने के बाद आपने अपनी आइडेंटिटी कार्ड सी एन आई सी की फ्रंट साइड और बैक साइड को अपलोड करना है। फ्रंट पे प्रेस करो, अपलोड के ऊपर फ्रंट और बैक साइड अपलोड करने के बाद देखो यहाँ पे आपसे ये पूछ रहा है एडिशनल डॉक्यूमेंट, ठीक है, बैंक अकाउंट की स्टेटमेंट ये आपसे मांग रहा है, तो आपने वो भी अपलोड करनी है। देन आपने यहाँ सबमिट के बटन पे प्रेस करना है। तो देखो यहाँ पे आपको मिल गया thank you for sharing your information, ठीक है, please wait while we process your information, this may take up to 60 second, ठीक है, एक मिनट तक आपने यहाँ पे वेट करना है। तो देखो यहाँ पे आपको मिल रहा है thank you for your request, we have received your information and may reach out to you for further clarification within 2 business days, ठीक है।
दो दिन तक आपको यहाँ पे इनका रिस्पॉन्स मिल जाएगा कि आपका अकाउंट यहाँ पे बन चुका है। आई होप आपने इस वीडियो को एंजॉय किया होगा, आपका Amazon seller account create हो चुका होगा। तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे पहली दफा आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। कोई क्वेरी या कुछ पूछना है नीचे कमेंट्स करके बताना, और कमेंट्स में यह भी बताना क्या आपका सक्सेसफुली Amazon Seller Account बन गया या फिर नहीं बना। अगर नहीं बना तो इंस्टाग्राम का यूज़र नेम है, अदरवाइज आप वैसे भी कुछ पूछना चाहो पर्सनली इंस्टाग्राम का यूज़र नेम यहाँ पे मिल रहा है, जाओ प्रो टेक टिप्स वन के नेम से यूज़र नेम है, जाओ जाके इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, मैसेज करो, आपका भैया आपको रिप्लाई करेगा।